यस बैंक तीन सौ रुपये जाएगा या नहीं जाएगा ये तो भाई वक्त बताएगा, लेकिन मेरा क्या व्यू है, मैं क्या सोचता हूँ यस बैंक के बारे में, उसको ज़रूर आप लोगों के साथ मैं डिस्कस करूँगा। तो वीडियो में बने रहें लास्ट तक, और अगर चैनल पे नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो यस बैंक में एक पॉजिटिव न्यूज़ है, एक नेगेटिव न्यूज़ है, और उससे पहले आपको वो पता ही होगी, एक न्यूज़ इन्होंने फंड रेजिंग के लिए भाई किया था, उसके बाद दस परसेंट का सर्किट लगा था। आज भाई स्टॉक गिरा है तो क्या करना है क्या नहीं करना है पूरा बात करूंगा मैं। और आ, पहली तो भाई ये खबर थी, ये पॉजिटिव खबर है भाई, F I R F I R करवाई गई है Gautam Thapar, Avantha group and other, जिन्होंने फ्रॉड किया था यस बैंक में 2016 से 19 के बीच में। आ, और ये भाई राणा कपूर थे उस समय यस बैंक के सीईओ, और उस समय इन्होंने ये फ्रॉड किया था मिली भगत से इनकी। और अभी दिल्ली एनसीआर में इनके जो भी भाई घरों पे छापे मारे जा रहे हैं, अभी तक पकड़ में आए नहीं है। तो ये एक पॉजिटिव खबर है भाई, पकड़ में आएंगे तो इनसे भी पैसा भी वसूला जाएगा जो इन्होंने फ्रॉड किया है कुछ साढ़े चार सौ पाँच सौ करोड़ के आसपास। तो ये पॉजिटिव न्यूज़ है यस बैंक के लिए। दूसरी न्यूज़ की बात करते हैं, वो थोड़ी निगेटिव न्यूज़ है। Hyatt Regency closure hotel management blame किया है यस बैंक को for blocking account holding back fund. ये भी आज की खबर है नाइन्थ जून की, आप देख सकते हैं। तो ये दो खबर हैं और इन दोनों खबर की आ, आ, भाई आ, तो ज़्यादा कुछ इससे फ़र्क नहीं पड़ने वाला हयात रीजेंसी वाली खबर से, क्योंकि इतनी कोई ज़्यादा खबर बड़ी है नहीं है। और उस उन दोनों खबरों का जो भी फंड रेजिंग की थी और इससे पहले वाली खबर, उसका ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ सकता है यस बैंक पे। तो अब चार्ट पे लेके चलता हूँ सीधे, करना क्या है क्या नहीं करना है। अब आप सोच रहे होंगे इसी तरीके का एक पेनी स्टॉक आइडिया भी है, आपने उसको कहा है कि भाई आप उसमें मुझे पसंद नहीं है, तो पसंद तो मुझे यस बैंक भी नहीं है, लेकिन यस बैंक प्राइवेट बैंक है, लार्ज कैप कंपनी है, और आने वाले टाइम में मुझे लगता है, ऐसा भाई मेरा बिलीव है, मैं नहीं कहता कि भाई हो सकता है किसी और का बिलीव हो, लेकिन मुझे ऐसा लगता है आने वाले टाइम में ये बैंक अच्छा परफॉर्मेंस करेगी। और साल दर साल मैं देख रहा हूँ इसके जो परफॉर्मेंस है अच्छे हो रहे हैं, मैनेजमेंट में चेंज आ गया है। और आ, मैं खोने के लिए आपके पास कुछ नहीं है। अगर आप यस बैंक में यहाँ पर पैसे लगाते हो, मान लो सीएमपी पर भी आपने लगा दिया चौदह रुपये पंद्रह पैसे के पास पास, तो आपके पास खोने के लिए कुछ नहीं, ज़्यादा में ज़्यादा ये जाएगा नीचे तो कितना बारह रुपये चले जाएगा, इससे नीचे जाना तो है नहीं। अप साइड इसकी खुली हुई है, ये जाने को भाई पचास रुपये भी जा सकता है एक साल बाद, दो साल बाद हो सकता है तीन सौ भी चला जाए, क्योंकि बैंक जितना अच्छा करती रहेगी उतना अच्छा भाई इंप्रूवमेंट आएगा, उतना ही अच्छा इसके शेयर पे इफेक्ट पड़ेगा। और एक समय तीन सौ रुपये के आसपास चलता भी था। तो अगर आपका लॉन्ग टर्म का सिनेरियो है और आप किसी पेनी स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो Yes Bank one of the best stock है, पेनी स्टॉक है जिसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। मैं आइडिया को प्रेफर नहीं करूंगा यस बैंक के सामने। आइडिया का जो वोडाफोन आइडिया है उनका बिजनेस ऐसे ही डाबाडोल है, डेट बहुत है कंपनी में, डेट के तले दबी हुई है और एयरटेल और जियो के सामने कहीं ठहरती नहीं है। और जबकि यस बैंक मुझे लगता है आने वाले टाइम में अच्छा कर सकती है। तो मैं येस बैंक को प्रेफर करूंगा, ना कि भाई आइडिया वोडाफोन को। अगर मुझे किसी पेनी स्टॉक पे दांव दांव खेलना है, और बाकी एक पेनी स्टॉक और है ट्राइडेंट, वो भी अगर नीचे आएगा तो उसमें आप दांव खेल सकते हैं। तो ये दो पेनी स्टॉक मुझे काफ़ी पसंद है, यस और ट्राइडेंट, जिसमें आप कुछ पैसा लगाकर छोड़ सकते हैं और पाँच साल या दस साल के लिए, जिसमें भाई हो सकता है आने वाले टाइम में मल्टीबैगर बन जाएंगे। तो आ, भाई आपका पैसा हो सकता है दस गुना हो जाए यहाँ से, या भाई तीस गुना बीस गुना हो जाए। तो ये तो भाई टाइम के ऊपर डिपेंड करेगा, कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता कि भाई कितने साल में ये तीन सौ हो जाएगा और कितने साल में ये पाँच सौ हो जाएगा। तो ये तो कहना मुश्किल होगा या जल्दीबाजी होगी। और मैंने अपना व्यू क्लियर कर दिया है। आप अगर भाई कुछ पैसे लगाना चाहते हैं तो सीएमपी पे लगा सकते हैं। डाउन साइड बता दी कितनी कहाँ तक डाउन साइड है और अप साइड खुली पड़ी है। और ये मेरा व्यू है पर्सनली, हो सकता है आपका व्यू अलग हो और अदर चैनल्स वालों का अलग व्यू हो, हो सकता है न्यूज़ चैनल वालों का अलग व्यू हो। तो आपको भी अपना एक व्यू बनाना है और सभी लोगों का व्यू लेना है, उसके बाद एक अपना अपना एक व्यू बनाना है, उसके बाद ही कोई काम करना है। तो ये भाई आप खरीद सकते हैं, आपकी मर्जी है। बाकी अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से पूछ लें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना। जय हिंद दोस्तों।